21 तारीक को रात को 11 बजे दोनों घर से निकले उसके बाद घर में न आनिक कारण उनके जो घर वालों ने मिसिंग कंप्लेंड दी थी नेरोल पॉलिशेशन में 22 तारीक को उसके पास इन्विस्टिकेशन में मैं इसा मालम चला कि एक जो वेहिकल है बलेनों तो आमीर की थी वो खलापुरू में एक जगा हमें पाई गई अबंडन उसमें वेहिकल में एक फाइरिंग के सिम्टम्स और दो एंप्टी कार्ट्रिज मिली और थो अबलेड दिखा तो उसके आधार पर हमने नेरोल में एफाइर रेजिस्टर की 30 आम सेक्ट विथ एटेम्ट तो मॉड़र एं 363 उसके इन्विस्टिकेशन में धर्मैन जो हम खुज कर रहे थे तो हमें पहले सुभी जैन की बॉड़ी मिली राइगार हदी में तो उसका भी हमने फिर और इन्विस्टिकेशन किया तो रिजन क्या हो सकता है इनका 363 या जो उसके बार मोटिव क्या हो सकता है तो यह पता चला कि यह दोनों का जो रियल एसेट का बिजनेस था और कुछ डिस्पूर्स थे पूरी स्टोरी जो है थोड़ी सामने आई तो स्टोरी इस प्रकार थी कि यह पूरा प्लैनिंग जो था एक दो दिन पहले सुमिज जैन ने और विठल नाकाडे ने किया था कि इसमें सुपारी देगी 50 लग की तुरू विठल नाकाडे और एक जो नेरू का रहवासी है आन और यह दोनों सुमीत और अमीर दोनों दो-तीन साल से काफी विवारा में साथ में काम कर चुके हैं और यह जो डॉक्रमेंट था यह इसमें कुछ गलत था अमीर को मौलूम था उसके जो डिस्ट्रिबुशन में में कुछ डिफरेंस थे तो और सुमीत के ओपर करीब करें 12- 15 करोग का करजा भी हो गया था इसमें ने लाएगा उने जो जो आप तक सामने आया कि जो रोह की प्रॉपर्टी है पालि की प्रॉपर्टी से उसक arb सुमीद जैन नाकड़े के मदद से जो में जो है जैसिंग और फ्राजा मुदलिया और उसका जो सरकारी जो आई भी वांटेड है उनको सुपर ही दी गई और उन्होंने पुरा फिर नेरूल में गाड़ी में बैटके बाकि जो सुमीद को स्टैब करना डिस्पोस करना यह सब जो है किया और सुमीद को उनकी मारने की पहली प्लैनिंग नहीं भी पर बाद में जो ब्रड लॉस हुआ एक्सेस और जो डिस्पूट हुआ गाड़ी में और उसमें बाद में और जो सेविंग उस पे हुई पैर पे उससे उसकी डेथ हुई ऐसा अब तो में जो समने आया है